हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Ddevjani Aashish Jha है एंड आज मैं एक आपको एक ऐसे स्ट्रक्चर के बारे में बात करूंगी जो आपके बिजनेस में ग्रोथ, जो हम लोग जनरली वॉल्यूम के लिए काम करते हैं, वो वॉल्यूम जनरेट करने में आपको बहुत हेल्प कर सकता है। मैं आज बात करना चाहती हूँ आपके BFI स्ट्रक्चर के बारे में। आप बोलेंगे अच्छा हाँ BFI structure, yes, but BFI structure आप कैसे करने से आपके बिजनेस में ज़्यादा बेनिफिट होगा, आपके टीम मोटिवेट रहेंगे और वही चीज़ नीचे बार बार जब डुप्लीकेट होते जाएगा आपके बिजनेस में ग्रोथ, वॉल्यूम एंड एक मोमेंटम आएगा। यस, आज मैं उसके बारे में बात करूंगी। मान लेते कि आपने बिजनेस ज्वाइन किया है और आपने इनिशियली ए बी सी तीन अलग अलग टीम को आपने ज्वाइन करवाया, ओके। और जैसे कि हम सब जानते हैं कि हम लोग मिनिमम 200 पॉइंट से तो बिजनेस की शुरुआत करते ही हैं, तो आपने भी 200 पॉइंट किया, आपके ए टीम ने भी 200 पॉइंट किया, बी टीम ने भी 200 पॉइंट किया एंड सी टीम ने भी 200 पॉइंट किया। दैट मीन्स अगर उस वक्त मैं टोटल कैलकुलेट करूं तो आपका 200 और आपके तीनों टीम का 200, 200, 200, दैट मीन्स 600 प्लस 200, 800। लेकिन आपको BFI क्वालिफाई करने के लिए मोटा मोटा आपके पास 9% लेवल आपका होना चाहिए। दैट मीन्स आपका ये मान लेती हूँ कि 1200 पीवी से थोड़ा ज़्यादा, यू नो 1200 और आ, क्या कहते हैं आपका 2400 के बीच, 2400 से नीचे एंड 1200 से ऊपर को हम लोग 9% मानते हैं। तो आपके उन तीन टीमों में मान लेते कि पहला मंथ कोई भी दो टीम ने, ए और बी टीम ने मान लेते ज्वाइनिंग करवाई, ए टीम ने दो ज्वाइनिंग करवाई, बी टीम ने मान लेते एक ही ज्वाइनिंग करवाई। आप ए टीम ने जो दो ज्वाइनिंग करवाई मान लेते उनका ए वन और ए टू है, ए वन ने भी 200 पॉइंट किया, बी और ए टू ने भी 200 पॉइंट किया एंड सेम बी ने भी अपने नीचे जिनकी ज्वाइनिंग करवाई उन्होंने भी 200 पॉइंट किया। तो टोटल अगर हम कैलकुलेट करें तो आपका टोटल वॉल्यूम कितना हो गया, जो आप सबसे ऊपर है दैट इज यू, आपका अपना 200 आपके पूरी टीम के तरफ से टोटल आपको आपका हटा के 1200 प्लस 200 दैट इज 1400 पॉइंट्स आप स्कोर किए, दैट मीन्स आप 9% विद BFI गए। अब काउंट करते हैं हमारा कमीशन। सबसे पहले आपको अपने से कितना मिलता है, देखिए आपको सबसे पहले मिला trade discount 10% of PPV, personal PV, उसमें आपका आपने 200 पॉइंट किया तो 200 पॉइंट का 10% इज 20 पीवी, ओके। इसके अलावा सीएसआई और performance bonus whichever is higher वो एप्लीकेबल होगा। तो हायर कौन है? Definitely CSI, that is 10%। तो 10% ऑफ फिर से आपको 200 पॉइंट का मिला, दैट इज 20 पीवी, ओके। अब हम लोग आते हैं अलग अलग टीम से आपको कितना मिलेगा।
पहले आते हैं ए टीम। ए टीम ने टोटल कितना स्कोर किया? ए टीम गए पहले खुद ने 200 किया, उनके नीचे जो दो लोग आए उन्होंने भी दो दो सौ किया, तो उनके पूरी टीम का जो स्कोर है वो 600 पॉइंट है। आप टीम ए से 600 पॉइंट यानी कि वो कौन से लेवल पे चले गए? वो चले गए आपके 6 परसेंट पे, लेकिन उनको क्या मिलेगा? आपको उनसे उनका डिफरेंशियल मिलेगा। That means nine minus six that is three percent. तो ए टीम से आपको 600 पॉइंट का 3 परसेंट मिला, that is 18 PV. Same आपको बी टीम से, बी टीम ने भी मोटा मोटा 400 पॉइंट किया तो उनका भी वो 3 परसेंट चले गए। तो आपका और उनका जो डिफरेंस है nine minus three that is six percent. तो बी टीम से आपको 6 परसेंट मिला किसका? 400 पीवी का, that is 24 PV. And C team से आपको मिला 200 पॉइंट, तो 200 पॉइंट मतलब मात्र 3 परसेंट, तो 9 माइनस थ्री यानी कि 6 परसेंट, दैट मीन्स आपको 200 पॉइंट का 6 परसेंट मिला, दैट इज 12 पीवी. तो 18 प्लस 24 प्लस 12 आपका टोटल हो गया 54 पीवी आपको मिला आपके डाउनलाइन से। अब BFI बोनस आपको कितना मिला? BFI बोनस आपको 15 परसेंट मिला and not applicable on trade discount 20 PV जो एप्लीकेबल नहीं है। तो BFI is equal to 15% of CSI plus differential bonus, that is is equal to 15% of 74 PV, that is is equal to 11 PV आपको मिला। 74 PV मतलब क्या हो गया? 54 प्लस ऊपर में आपका 20 था और एक 20 आपको नहीं मिलेगा, दैट इज 74 पीवी का 15 परसेंट दैट इज 11 पीवी। अब टोटल कमीशन आपका कितना मिला देखिए, पहले आपको ट्रेड डिस्काउंट आपको मिला 20 परसेंट, उसके बाद कमीशन आपका कितना हुआ? सबसे पहले आपका ट्रेड डिस्काउंट आपका 20 पीवी, सीएसआई आपको 20 पीवी मिला था, डिफरेंशियल बोनस आपके टीम से आपको 54 पीवी मिला, BFI कमीशन आपको 11 पीवी मिला, that is total 105 PV. 105 PV into 80 rupees, one PV is equal to 80 रुपये। तो मोटा मोटा आपकी अर्निंग 8400 पर मंथ हो सकता है अगर आप इस स्ट्रक्चर के साथ आप BFI जाते हैं। इमेजिन कीजिए आपका ये टीम अगर इसी तरीके से अपना सेम चीज़ को नीचे बाकी लोगों को, आपके एंटायर टीम अगर यही चीज़ को डुप्लीकेट करने लगे तो कितना मज़ा आएगा। माय डियर फ्रेंड्स, लोग आते हैं इसमें पैसा अर्न करने के लिए, तो पैसा अर्न करने का तरीका भी आपको सही ढंग से बताना होगा। एंड I am sure ये BFI स्ट्रैटेजी अगर आप उनको ढंग से बताएंगे तो आपके टीम में एक्साइटमेंट के साथ साथ एक मोटिवेशन भी आएगा और एक मोमेंटम भी ज़रूर आएगा। Thank you so much.